अगर हमारे आईब्रोज़ भगवान ने इतना थिक नहीं दिया है तो कोई बात नहीं, हम लोग टेम्पोररीली से ही हमारे आईब्रोज़ को हम थिक कर सकते हैं। कुछ टेक्निक्स है, जैसे हम आईब्रो पाउडर यूज़ कर सकते हैं, हेना टिंट यूज़ कर सकते हैं। ये जो दोनों मैंने मेंशन किया है ना, इन दोनों का ट्यूटोरियल मैंने वीडियोस में डाल के रखा है, आप प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मैं दे दूंगी, वहां से जाके भी आप चेक कर सकते हैं। जो थर्ड टेक्निक है ना, वो बहुत ही ईजी है, प्लस ये बजट फ्रेंडली भी है। सिर्फ और सिर्फ Eyebrow PENCIL से ही आप बहुत ही अच्छा आईब्रोज को शेप कर सकते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ टिप देना चाहती हूँ। जो Eyebrow PENCIL हम चूज़ करेंगे उसको ना according to the hair colour choose करना चाहिए। अगर हमारा जो हेयर है वो बहुत ब्लैक है, मतलब ब्लैक कलर है, तो हमें एक ब्लैक Eyebrow PENCIL यूज़ करना चाहिए। और अगर आपका हेयर कलर मेरी तरह ब्राउनिश है तो ब्राउन पेंसिल यूज़ कीजिएगा। सेकेंड टिप मैं यहाँ पे बताऊँगी कि high quality eyebrow pencil use कीजिएगा, जो थोड़ा सा पिगमेंटेड है, अच्छा है। जैसे मैं यहाँ पे रेकमेंड करूँगी कि आप मिस क्लेयर का ब्राउन जो Eyebrow PENCIL आता है उसको यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, पेंसिल को हमेशा अच्छी तरह से शार्प करना मत भूलिएगा बिफोर डूइंग this. सबसे पहले मैं क्या करूँगी, स्पूली के सहारे आईब्रोज़ को इस तरह से ब्रश करूँगी, डाउनवर्ड ब्रश करूँगी पहले, ठीक है। अगर आपके पास स्पूली नहीं है तो कोई बात नहीं है सोनामुनीज, अगर आपके पास मस्कारा है तो उसको, पुराना कोई मस्कारा है तो उसके ब्रश को आप क्लीन करके अच्छी तरह से उसको स्पूली की जगह आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरह से मैं एक बॉर्डर बनाऊंगी धीरे धीरे करके। जैसा कि मैंने पहले ही बताया, मेरा हेयर कलर जो है वो ब्राउन है, लाइट ब्राउन है, तो इसी तरह से मैंने थोड़ा सा लाइट ब्राउनिश कलर का Eyebrow PENCIL लिया है। आईब्रोज़ के एंड पोर्शन थोड़ा थिन होता है तो इसी तरह आप शेप बनाए रखिए। मिडिल पोर्शन, पहला पोर्शन थोड़ा सा मोटा होगा, लास्ट पोर्शन थोड़ा सा पतला होगा। इस तरह से पेंसिल को आंखों के सामने रख के मैंने एक वी शेप तैयार किया है। फर्स्ट पोर्शन जो आईब्रोज़ का है ना, उसको हम लोग फिल्ड अप अभी नहीं करेंगे। तो आप देखिए इस तरह से आपको करना है, पेंसिल को स्लैंटिंग रख के इस तरह से आप फिल्ड अप कीजिएगा। अभी जो है स्पूली के सहारे ऊपर की ओर स्ट्रोक दीजिए। ये देखिए किस तरह से वो मिक्स हो जाएगा आईब्रोज जहाँ पे थोड़ा सा डार्क लगा था। और फिर हम इस पोर्शन में धीरे धीरे ऊपर की ओर ऐसे स्ट्रोक देते रहेंगे। एकदम हल्के हाथों से यहाँ पे करना है, हाँ, एकदम दबा दबा के मत कीजिएगा, आर्टिफिशियल लगेगा। उसके बाद स्पूली के सहारे फिर से एक और बार हम इस तरह से एक शेप कर लेंगे।
एक और स्टेप आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, इस तरीके का कंसीलर ले ले लीजिए। मैंने ये कंसीलर यूज़ किया है। ये देखिए, इस तरह से आप ऐसे नीचे की ओर और ऊपर की ओर और साइड में इस तरह से एक बाउंड्री दे दीजिए और उंगली के सहारे इस तरह से मैं मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा शेप उभर के आता है। अगर आपको डर लग रहा है कि मैं कर पाऊँगी कि नहीं, तो आप बिल्कुल डरिए मत, एकदम आराम से घर पे थोड़ा प्रैक्टिस कर लीजिए। प्रैक्टिस एक दो दिन करेंगे तो आसानी से आप कर पाएंगे। मुझे तो लगता है आप एक ही दिन में, मतलब पहले दिन में ही आप परफेक्टली अपने आईब्रो को शेप कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से एक डिफरेंस आया है। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिए, आपको खुद ही पता चल जाएगा कि कितना डिफरेंस आता है। ये देखिए, I hope आप अभी अच्छी तरह से कर पाएंगे। बहुत ही इजी है, बहुत ही बजट फ्रेंडली है, है ना फ्रेंड्स। एक like equal to thousand motivation, तो ज़रूर लाइक कीजिएगा अगर अच्छा लगे तो। और नए हैं मेरे चैनल में तो सब्सक्राइब एक कर लीजिएगा, तो अच्छा लगेगा मुझे भी। नेक्स्ट टाइम एक और वीडियो लेके आपके पास मैं हाजिर हो जाऊंगी। Thank you so much for watching Sonamonis, bye bye.